नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका tech related trick in Hindi channel पे। मित्रों, आज मैं इस वीडियो में आपको N I O S D El Ed से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। जैसा कि अभी नया मुद्दा आया है कि आप जब भी अपने Study Centre पे जाएंगे तो उससे पहले आपको एक छोटी सी काम करनी है। यहाँ पे लास्ट वेरिफिकेशन चल रहा है, यानी कि लास्ट सभी शिक्षकों का जो कि सरकारी हैं, गैर सरकारी हैं या अर्ध सरकारी हैं, उन लोगों का लास्ट वेरिफिकेशन हो रहा है और उसका फॉर्म आ चुका है और इसके लिए कुछ पत्र भी निर्गत किए गए हैं जिसकी मैं जानकारी आपको आज देने वाला हूँ। <clears throat> सबसे पहले तो आप ये देख लें, S C E R T O O G N I O S admission verification के संबंधित है, यहाँ पे दिया गया है। <clears throat> विषय है S C E R T N I O S के दूरस्थ शिक्षा केंद्रों में प्रवेश एवं सत्यापन प्रक्रिया। इसमें कुछ प्रक्रिया के कुछ मुद्दे दिए गए हैं, जैसे कि दूरस्थ शिक्षा अध्ययन केंद्र में अधिकतम 100 अप्रशिक्षित प्रशिक्षित शिक्षकों का ही प्रवेश होगा। तो ये बात तो आप लोग पहले से ही जान रहे होंगे कि एक Study Centre पे 100 शिक्षक ही वहाँ पे आप स्टडी कर सकते हैं। तो और भी कुछ बातें हैं, जैसे कि अप्रशिक्षित शिक्षक अपनी सुविधा अनुसार अपने विकास खंड जहाँ पर विद्यालय स्थित है के अध्यापन केंद्र में ही प्रवेश लेंगे। किसी भी स्थिति में अन्य विकास खंड के अप्रशिक्षित शिक्षकों को प्रवेश नहीं देना है। अप्रशिक्षित शिक्षक का रेफरेंस क्रमांक एवं इनरोलमेंट क्रमांक होना अनिवार्य है। शिक्षक सत्यापन प्रपत्र S C E R T के वेबसाइट में उपलब्ध पूर्ण रूप से भरे हुए होने चाहिए एवं संबंधित प्रधानाध्यापक, प्राचार्य, नियंत्रणकर्ता अधिकारी के हस्ताक्षर होना अनिवार्य है। कक्षा बारहवीं अथवा ग्यारहवीं के मार्कशीट की छायाप्रति जमा करनी है और प्रशिक्षित शिक्षक द्वारा भरे गए फॉर्म में कोई सुधार किया जाना है तो संबंधित दस्तावेज की छायाप्रति भी संलग्न करानी है। व्याख्याता पंचायत को NIOS के माध्यम से DELED करने की पात्रता नहीं है। शासकीय विद्यालयों में शाला विकास समिति के माध्यम से नियुक्त शिक्षकों का NIOS के माध्यम से DELED करने की पात्रता बिल्कुल नहीं है। शासकीय विद्यालयों में निजी एजेंसी के द्वारा नियुक्त शिक्षकों को NIOS के माध्यम से DELED करने की पात्रता नहीं है। छात्रों के प्रवेश प्रवेश को रजिस्टर से संधारित करेंगे। प्रवेश एवं सत्यापन के समय किसी भी प्रकार की कोई भी शुल्क नहीं लेना है। जिलावार, विकास खंडवार और प्रशिक्षित शिक्षकों की सूची S C E R T के website H T T P S C R T dot C G dot government dot in पर उपलब्ध है। जिलावार, विकास खंडवार अध्ययन केंद्रों की सूची एस सी आर टी के वेबसाइट जो कि यहाँ पे दिया गया है और मैं इस लिंक को डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, आप वहाँ से भी आप इसे देख पाएंगे, पर उपलब्ध है। जो अप्रशिक्षित शिक्षक अपना पंजीयन किन्हीं कारणवश निरस्त करना चाहते हैं वह एवं फीस की राशि वापस चाहते हैं तो उनके लिए पृथक से निर्देश जारी किए जाएंगे। अप्रशिक्षित शिक्षक जिनके इनरोलमेंट नंबर प्रधानाध्यापक प्राचार्य द्वारा सत्यापन नहीं है, वे सभी शिक्षक सत्यापन प्रपत्र के साथ अपने जिले के डाइट में संपर्क करेंगे। डाइट उनकी पृथक सूची बनाकर एस सी आर टी को रायपुर में जमा करेंगे। चूँकि यहाँ पे रायपुर इसलिए दिया गया क्योंकि यह रायपुर में यह लेटर निकली है और हम लोगों तक पहुँची और ये धीरे धीरे सभी ज़िले और राज्यों में निकलने वाली है, इसलिए मैं आप लोगों को पहले अवगत करा देना चाहता था। और जैसा कि यह लेटर रायपुर ही नहीं बल्कि हमारे भी डिस्ट्रिक्ट में खगड़िया में भी निकला है, उसकी भी मैं कॉपी आपको नीचे लिंक में दे दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड करके खुद से बढ़िया से पढ़ के समझ पाएंगे। और इसमें बहुत सी बातें दी गई हैं जिसे जानना कि आप लोगों को ज़रूरी है। यहाँ डाइट के कुछ नंबर दिए गए, व्हाट्सएप नंबर भी दिए गए, आप वहाँ से संपर्क भी कर सकते हैं। नोट में दिया गया कि प्रवेश अथवा संपर्क कक्षाओं की तिथि में यदि शाला कोष प्रोजेक्ट के तहत टैबलेट का वितरण होता है तो संपर्क कक्षा उस दिवस को स्थगित कर अपनी सुविधा अनुसार शासकीय अवकाश में शीघ्रता शीघ्र संपर्क कक्षा में आयोजन करें व एस सी एवं जिले के डाइट जिला शिक्षा अधिकारी को सूचित करें। इसमें और सब अतिरिक्त कि यहाँ पे एस सी के रायपुर के अतिरिक्त संचालक का भी यहाँ पे signature दिया गया है। तो ये तो लेटर की बात हो गई। और ये जो है final verification S C R T N I O S के द्वारा, जो कि शिक्षक का सत्यापन प्रपत्र है, जिसे आप लोगों को इस फॉर्म को फिलअप करके अपने प्रधानाध्यापक से signature करा के आपको इसे जमा करनी है। कहाँ पे? तो Study Centre पे, जहाँ भी Study Centre में आप नामांकन लेना चाहेंगे। ऐसे एक ज़िले में बहुत सारे Study Centre बनाए गए हैं, आपके स्कूल के नज़दीक में बहुत सारे, मतलब दो से चार Study Centre हो सकते हैं। तो आप यहाँ पे कंफ्यूज कर जाएंगे कि आपको किस Study Centre में जाकर अपनी पढ़ाई पूरी करनी है। तो आप ये फॉर्म लेके उन 100 शिक्षकों के पूर्ति से पहले अगर आप पहुँचते हैं तो आपको वहाँ नज़दीक में Study Centre में आपका नामांकन हो जाएगा। तो ये फॉर्म कुछ इस प्रकार से, इसमें रेफरेंस क्रमांक नंबर देना है और इनरोलमेंट क्रमांक नंबर देना है, जो कि आप जब NIOS के लिए DELED के लिए जब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाए होंगे तो ये आपको मिला होगा। अपना नाम भरना है, आधार में जो नाम है उसे कैपिटल लेटर में लिखना है, अपने पिताजी का नाम, माताजी का नाम, जन्मतिथि, पत्र व्यवहार का पता, ईमेल, मोबाइल नंबर, विद्यालय का यूडाइस कोड, विद्यालय का नाम, जिला, विकासखंड, लिंग, वर्ग, पिन कोड, विषय, बारहवीं के प्राप्तांक के प्रतिशत यहाँ और ग्यारहवीं के हो तो उसके भी प्रतिशत, नियुक्ति तिथि, ज्वाइनिंग तिथि वर्तमान विद्यालय में, कर्मचारी कोड, पद, परीक्षा का माध्यम हिंदी या अंग्रेजी, आप किस माध्यम से एग्जाम देना चाह रहे हैं उस माध्यम को यहाँ आप भरेंगे। SWAYAM पोर्टल पर पंजीकृत ईमेल, देखिए मित्रों मैंने आपको पहले भी इस पर वीडियो बना दिया था कि SWAYAM पर रजिस्ट्रेशन कराना बहुत ज़रूरी है और <clears throat> इसकी देखिए अभी आप आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि कितना ज़रूरी है और इसे यहाँ पे मांग भी रहा है। SWAYAM पोर्टल पर पंजीकृत मोबाइल नंबर, प्रधानाध्यापक प्राचार्य का नाम और उनका signature, मोबाइल नंबर उनके <clears throat> seal के साथ, इन सभी चीज़ों को आपको बना के अपने Study Centre पे जाना है और वहाँ पे इसे जमा कर देना है। अगर आप लोगों को Study Centre पर नहीं पता है तो मेरा मैंने इससे पहले एक और वीडियो बनाया था, आप उसे भी देख लें।
और जल्द से जल्द अपना ये प्रक्रिया पूरी कर ले ताकि आपको आने वाले समय में कोई कठिनाई ना हो। और मित्रों, अगर आप पहली बार मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो कृपया करके आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। मेरा चैनल है tech related trick in Hindi. मैं अभी आपको वो दिखा नहीं पा रहा हूँ, लेकिन नीचे आपको मेरे चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से मुझे सब्सक्राइब कर लेंगे। धन्यवाद।